तो ये रहा realme C three और इस फोन का फर्स्ट सेल था फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी को, मुझे आज मिल गया यानी फिफ्टींथ ऑफ फरवरी को। अब इस फोन का जो तीन जीबी बत्तीस जीबी वाला वेरिएंट है मैंने उसको खरीदा है और इसका कीमत मुझे लगा है सिक्स थाउजेंड ट्रिपल नाइन। अभी ये कौन से कलर में मैंने लिया है वो तो आपको आगे जाके मालूम पड़ जाएगा। अब इस फोन में बहुत कुछ मिलता है वो तो आपको पता है, पर Realme C three में आपको बहुत कुछ नहीं मिलता है। और क्या आपको ये सात हजार में खरीदना चाहिए अगर आप लेते हो तीन जीबी और बत्तीस जीबी वाला वेरिएंट? और अगर आप आठ हजार इन्वेस्ट करना चाहते हो तो क्या आपको ये करना चाहिए? देखते रहिए वीडियो। तो चलून करबो ना আর দেরি, शुरू करी ताड़ाताड़ी। तो ये है Realme C three का बॉक्स और मुझे काफी अच्छा लग रहा है इसका बॉक्स क्वालिटी। देखिए number one quality smartphone brand <laughs> Realme C three और पीछे में कुछ यहां पे स्पेक्स को दिखाया गया है, जैसे पांच हजार एम एच का मैसिव बैटरी आपको मिलता है, हीलियो जी सेवेंटी प्रोसेसर मिलता है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच का मिनी ड्रॉप फुल स्क्रीन मिलता है और A I dual camera made in India. क्या गजब का आपको लग रहा है ये। तो चलिए अब इसको थोड़ा सा अनबॉक्स करते हैं। अब ये देखिए बॉक्स को खोलने के बाद, चल खुल जा सिम सिम, बॉक्स तो यहां पे ओपन हो चुका है और बॉक्स को ओपन करने के बाद यहां पे हमें एक छोटा सा डिब्बा मिलता है, पर सैडली जो आपको पहला चीज नहीं मिलेगा वो है इसके अंदर आपको कोई भी बैक कवर नहीं मिलेगा जो आपको और सारे Realme phone में मिलता है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि ये बजट में आता है। उसके बाद आपको यहां पे मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल और ये भी आपको मिलता है इसके अंदर। उसी के बाद यहां पे आपको कुछ यूजर मैनुअल और गाइड मिलता है। ये देखिए ये आपके सामने है, तो इसका कोई जरूरत नहीं है। तो इसके बाद आपको मिलता है जो वो यहां पे ये पहला जो स्मार्टफोन यानी मेन डिवाइस। चलिए अब इस डिवाइस जो आप देख रहे हो, हाँ समझ में आ चुका है, ये कलर रेड कलर में मैंने लिया है। इसी के बाद आपको यहां पे मिलता है एक चार्जर और ये फाइव वोल्ट टू एम्पर के साथ आता है। आप देख सकते हो फाइव वोल्ट टू एम्पर के साथ, और यहां पे कोई भी फास्ट चार्जर आपको देखने को नहीं मिलता है, यानी चार्ज होने में थोड़ा बहुत तो आपको टाइम लग जाएगा। उसके बाद यहां पे आपको मिलता है एक डेटा केबल, ये देखिए डेटा केबल, और ये जो डेटा केबल है ये माइक्रो यू एस बी आपको मिलता है। रहा Realme C three और ये रेड कलर में है। अब डिजाइन थोड़ा सा आपको जाना पहचाना लग रहा है, हाँ क्यों ना हो, क्योंकि इसका design as like as Realme five i. तो अब चलिए फोन को जल्दी से यहां पे बूट कर लेते हैं।
चलिए यहां पे बूट हो रहा है। तो अब मैं आपको कुछ चीजें यहां पे बोलना चाहता हूं। देखिए ये इंटरटेनमेंट का सुपरस्टार है Realme C three, पर मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि आपको अब Realme के हर एक फोन में तो वो नहीं मिलता है, यानी एक हेडफोन वो तो यहां पे मिसिंग है। आपको यहां पे कोई भी बैक केस भी नहीं मिल रहा है, यानी आपको अलग से वो खरीदना होगा। पर हाँ भाई, फॉर्चुनेटली यहां पे आपको फोन के ऊपर एक प्रोटेक्टर मिल जाएगा। तो देखिए कुछ इस तरह का आपको मिलेगा Realme C three का U I। तो चलिए पहले देख लेते हैं, आपको इस फोन में एंड्रॉइड वर्जन दिया गया है एंड्रॉइड टेन, काफी बढ़िया। अब देखिए अबाउट फोन, और फोन में देखिए यहां पे आपको एंड्रॉइड टेन मिलेगा यहां पे, ये देखिए, और क्या गजब का है यार। तो यहां पे आपको एंड्रॉइड टेन मिल रहा है और इसी के साथ इसका जो यू आई ना वो फुल्ली चेंज्ड है, क्योंकि यहां पे आपको कलर ओ एस सेवन मिल रहा है, तो ये भी बढ़िया। और नया नया वॉलपेपर भी आपको देखने को मिल जाएगा। ये देखिए आ, कुछ इस किस्म का, ये देखिए कुछ आपको विडगेट्स भी मिल जाएगा। और वॉलपेपर भी ये देखिए नया नया वॉलपेपर को अब ऐड किया गया है। जैसे अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूं तो कुछ इस तरह का आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहां पे वॉलपेपर भी काफी अच्छा दिया गया है। अब इसका डिस्प्ले, इसका जो डिस्प्ले दिया गया है वो है सिक्स पॉइंट फाइव टू इंचेस का एक एच डी प्लस डिस्प्ले। अब ये डिस्प्ले कैसा है आप देख सकते हो, यहां पे डिस्प्ले मुझे काफी खास लग रहा है, पर अनफॉर्चुनेटली अगर आप सनलाइट में जाते हो तो इसका विजिबिलिटी उतना अच्छा नहीं है और बहुत ही रिफ्लेक्टिव भी है। आप यहां पे कुछ इस तरह का डिस्प्ले आपको मिलेगा, ये देखिए। और यू आई मुझे काफी बेहतर लग रहा है, ये देखिए कुछ सैमसंग की तरह ही, यानी सैमसंग वन you आई में जो आपको मिलता है उस तरह का ही। और आपको यहां पे वाईफाई कॉलिंग भी मिल रहा है, ये काफी बढ़िया है। पर अनफॉर्चुनेटली एखाने यहां पे बहुत सारे आपको अनवांटेड ऐप्स मिल जाएगा, यानी ब्लोटवेयर। जैसे यहां पे देखिए गाना, अगर आप नहीं सुनते हो तो ये एक ब्लोटवेयर हो सकता है आपके लिए। हेलो ऐप, भाई ये भी एक ब्लोटवेयर हो सकता है आपके लिए। अब यहां पे देखिए आपको न्यूज, ओपेरा न्यूज, इस तरह का बहुत सारे मिलता है। यूसी ब्राउजर भाई अभी अनइंस्टॉल कर लीजिए, तो ये देखिए आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। और इसका जो यू आई है ना, इसका जो एनिमेशन है वो मुझे काफी बेहतर लगा। एक के बाद एक यहां पे देखिए किस तरह का बहुत ही अच्छे से यहां पे काम कर रहा है। इसका बिल्ड क्वालिटी कैसा है देखिए, यहां पे आपको सात हजार में पॉलीकार्बोनेट डिजाइन मिल रहा है पीछे में, और ये जो सनराइज डिजाइन आपको मिल रहा है ना, हाँ मैं जानता हूं आप जानते हो, ये काफी अच्छा है और काफी जो आप सिमिलरिटी आप देख सकते हो जो Realme five i के साथ, तो एज लाइक एज वही फोन है। हाँ, स्पेक्स में थोड़ा बहुत चेंजेस है, पर इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको नहीं मिलेगा। और इसका जो डिजाइन है मुझे तो काफी अच्छा लग रहा है और रेड कलर मुझे काफी पसंद है। और यहां पे आप देख सकते हो कैसे सनराइज डिजाइन आपको यहां पे मिल रहा है। पीछे में दो कैमरास मिल रहा है और क्रोम यहां पे बेजल्स भी मिल रहा है और यहां पे एक जो फ्लैश वो मिल रहा है, Realme का लोगो। अब साइड में भी आपको वही पॉलीकार्बोनेट मिल रहा है और यहां पे आपको एक dedicated micro S D card slot के साथ एक सिम ट्रे मिलता है। अभी प्रोसेसर, इसमें आपको प्रोसेसर मिलता है काफी खास, यानी खास मतलब यहां पे जो प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक हीलियो जी सेवेंटी और ये देखिए टू गीगाहर्ट्ज पे ये क्लॉक्ड है और काफी अच्छा आपको रिस्पॉन्स भी मिलेगा। देखिए मैं उतना पबजी तो अभी तक नहीं खेला हूं इस फोन में, पर बहुत जल्द इसका एक डेडिकेटेड जो गेमिंग रिव्यू वो भी लेकर आऊंगा, कैमरा रिव्यू भी लेकर आऊंगा। ये मेरा फर्स्ट इंप्रेशन है। फिर भी मैं कहूंगा उतना खास नहीं लगा मुझे ये स्मार्टफोन। और यहां पे जो परफॉर्मेंस है वो तो बढ़िया है और यहां पे आपको पबजी आप बहुत ही आराम से खेल सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। हाँ, इस प्राइस में अगर आपको एक पबजी वाला स्मार्टफोन चाहिए तो ये आपके लिए सही चयन हो सकता है। चलिए अब इसका फेस अनलॉक देखिए, इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर तो मिसिंग है, ये देखिए। अब चलिए थोड़ा सा इसका फेस अनलॉक यहां पे टेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए अनलॉक, और एक बार देखिए, ये देखिए अनलॉक, और एक बार देखिए, ये देखिए अनलॉक। तो बहुत ही अच्छे से यहां पे ओपन हो रहा है। चलिए इसका कैमरा, अभी ये कैमरा जो है ना, यहां पे देखिए, यहां पे आपको दो कैमरा मिल रहा है, एक तो बारह मेगापिक्सल का और दूसरा है दो मेगापिक्सल का। अभी Redmi eight Dual में आपको तेरह और दो मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, पर यहां पे आपको बारह और दो मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है। देखिए इसका कैमरा क्वालिटी कैसा है। और उससे पहले इसमें आपको सामने में पांच मेगापिक्सल का एक सेल्फी शूटर मिल रहा है, पांच मेगापिक्सल का। तो इसका कैमरा से मैं बहुत ही बहुत ही भाई डिसअपॉइंटेड हूं। इसका जो रियर कैमरा वो भी मुझे उतना खास नहीं लगा और इसका फ्रंट कैमरा भाई भाई छोड़ दो, ठीक ठाक है अकॉर्डिंग टू the price, पर इसको इंप्रूव करना चाहिए। साथ में इसका जो फ्रंट कैमरा है वो तो एकदम ही बेकार है। अगर आप लो लाइट में हो तो भूल जाओ, आउटडोर में भी हो तो आपको क्लियरली यहां पे नॉइज देखने को मिल जाएगा और क्लैरिटी ठीक ठाक नहीं है। फुल एच डी वीडियो recording आप कर सकते हो, साथ में यहां पे ठीक ठाक है। मैं यही कहना चाहता हूं आपको, कैमरा से मैं उतना इंप्रेस नहीं हुआ हूं। अब सच बात तो सच ही कहूंगा। उसी के बाद चलिए बात करते हैं यहाँ पे और एक चीज की, जो यहाँ पे बैटरी पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दिया गया है और वो काफी अच्छे से काम कर रहा है। दो दिन का बैटरी बैकअप आपको जरूर मिलेगा अगर आप नॉर्मल यूजर हो। अगर आप हेवी यूजर हो तो डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप उससे भी ज्यादा आपको मिल जाएगा। तो ये सब कुछ मिला के होता है आपका Realme C three. तो आपको क्या ये लेना चाहिए? देखिए सात हजार में मैं तो आपको कहूंगा भाई देख लो। अब मन से मैं नहीं कहूंगा जो ले लो, ठीक है, पर इससे भी बहुत सारे ऑप्शंस मिलता है आपको। सात हजार, आठ हजार, साढ़े आठ हजार और रियलमी की तरफ से ही बहुत सारे मिलते हैं और इसमें बहुत सारी चीजें मिसिंग हैं। तो अब आपके ऊपर, चलिए बाय।